हेलो, गुड मॉर्निंग सभी को। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है ds Study Guru ji। तो देखिए ALM एग्ज़ाम की जो FINAL CUT OFF है वो आपकी क्या रहेगी। तो आपका पेपर जो है वो 14/11/2021 को हुआ था और अब जो है वो आंसर की आ चुकी है और आंसर की आने के बाद में इसकी जो cut off है वो क्या जा सकती है। तो इसके अंदर जो आपकी टोटल पोस्ट थी वो थी 1307 और पैंसठ हज़ार कैंडिडेट ने ये फॉर्म भरा था। तो इसमें जो वो कितने कैंडिडेट पेपर देने गए, तो 43% यानी कि
सत्ताईस हज़ार प्लस जो बच्चे पेपर देने गए।
तो फ्रेंड्स ये पेपर जो आपका 90 नंबर का था, इसके बाद में जो आपका डीवी आएगा और डीवी के आने के बाद में जो आपके 10 नंबर एक्स्ट्रा है वो मिलेंगे। तो फ्रेंड्स वो सभी नंबर मिलके 100 में से आपकी cut off क्या रहेगी, तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इससे पहले जो मैंने डीवी के लिए वीडियो बनाई है, अगर वो आपने नहीं देखी है तो वो आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए जो जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं इनकी जो cut off है वो क्या रहेगी। अगर इनके 100 नंबर में से 64 से लेके 65 क्वेश्चन अगर ठीक है, 65 नंबर अगर बनते हैं तो इनका यहाँ पे जो है वो सिलेक्शन हो सकता है। इसके बाद में जो ईडब्ल्यूएस के बच्चे हैं और जिनके भी यहाँ पे 62 नंबर से लेके अगर 64 नंबर है तो अपने आप को सेफ मान सकता है। इसके बाद में देखिए जो बीसीए के बच्चे हैं जिनके भी यहाँ पे 58 से 61 अगर नंबर है 100 में से तो उनका भी यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। अब देखिए बीसीबी, तो फ्रेंड्स इनकी थोड़ी सी हाई जाती है तो इनकी cut off क्या रहेगी। जिन भी कैंडिडेट के यहाँ पे 59 से लेके अगर 62 नंबर है 100 में से तो उनका भी यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। अब देखिए जो एससी कैंडिडेट है इनकी cut off जो है यहाँ पे जिनके 56 नंबर से लेके अगर 59 नंबर है तो वो भी अपने आप को सेफ मान सकते हैं। तो फ्रेंड्स जो ALM एग्ज़ाम की जो FINAL CUT OFF है वो आपकी यही रह सकती है या फिर इससे 1-2 नंबर ऊपर नीचे हो सकता है। तो फ्रेंड्स इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी डीवी के लिए कि जो आपका ALM एग्ज़ाम है तो डीवी पर कितने बच्चों को बुलाया जाएगा, तो वो आप देख सकते हैं, उसका लिंक जो वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। तो फ्रेंड्स अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों वीडियो को आगे शेयर करें और अपने नंबर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you.